हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको 365 Days, ये 2020 की इटेलियन पोलिश मूवी एक्स्प्लेन करने वाला हूँ इस मूवी में एक गैंग्स्टर एक लड़की को देखता है और उसके पैर में पढ़ जाता है जब वो उसे मिल जाती है तो 365 Days के लिए उसे किड्नैप कर लेता है ये मूवी somewhat romantic, dramatic मूवी है 365 Days इसी नाम के novel पर ये best है अगर आपको इस मूवी का link चाहिए तो Instagram पर आकर आप directly ले सकते है तो बिना किसी देए के चली शुरू करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमें एक beach house दिखाया जाता है यहाँ पर हम देख सकते हैं इस दो गैंग के बीच में मिटिंग चल रही है इस मूवी का हमारा जो main character है इसका नाम है Masimo यहाँ इस मिटिंग में Masimo के फादर दो लोगों से बात कर रहे है इन दो गैंग्स्टर ने बहुत सारी लड़कियों को kidnap कर लिया है पर उन्हें country से बाहर ले जाने में इन्हें बड़ी सी problem है यह problem solve करने के लिए Masimo के फादर के पास वो आये हुए है Masimo के फादर एक बड़े माफिया गैंग के बोस है तो यह सब वो कर सकते हैं पर उन्हें यह सही नहीं लगता यह उन्हें मना कर देते हैं क्योंकि इनकी rules के वो खिलाफ है जब मिटिंग चल रही है तब Masimo बीच पर Laura को देखता है Laura यह हमारी main character है Masimo उसे देख कर बहुत ही attracted होता है Masimo के फादर उसके पास आते और कहते हैं कि दोनों बहुत ही घटिया लोग थे पर फिर भी हमें इनके साथ business करना ही पड़ेगा आगे चल कर हमारी काम में यह आ सकते हैं Laura को देखते हुए Masimo को उसके फादर notice करते हैं Masimo के फादर कहते हैं कि वो beautiful है पर फिर भी तुम्हें ज़रा careful रहना पड़ेगा खुबसूरती तुम्हें बरबात करका छोड़ सकती है फादर Masimo को ज़रा serious होने के लिए कहते हैं सब business फादर को ही समालना पड़ता है और Masimo ज़ादा उसमें interest ने लेता आगे चल कर Masimo को ही सब कुछ रन करना पड़ेगा इसलिए उसे कहते हैं कि आप ज़रा तुम serious हो जाओ यह दोनों बात ही कर रहे हैं तभी Masimo के फादर को गोली लग जाती है यह गोली किसने चलाई थी यहां मैं पता नहीं चलता पर इसमें Masimo भी injured हो जाता है फादर की यही date होती है पर Masimo बच जाता है इसके बाद थोड़े दिन गुजर चुक है Masimo पूरी तरह से record हो चुका है उसके उसके accountant से meeting चल रही है यह हम देख सकते हैं उसके accountant उसे कहते हैं कि आपके फादर की मर जाने के बाद उनकी सिर्फ 30% revenue आपको मिलेगी Masimo कहता है कि मैंने तुम्हें सब कुछ पैसे दे दिये थे उससे क्या करना था यह तुम्हारी responsibility थी मुझे इमत बताओ कि मुझे सिर्फ 30% ही मिलने वाले है Masimo पर कोई भी agree नहीं करता तो सब की file Masimo के पास है इन files में कई लोग के affairs भी होते है Masimo फिर कहता है कि तुम्हारी भी बड़ी company है अगर मैं सब out publicly कर दूँगा तो सब share तुम्हारे भी डूप जाएंगे और बचे-खोचे पैसों में से तुम्हारी company में buy कर लूँगा और तुम्हें fire करूँगा सब डर जाते है Masimo कहता है कि जो भी सब ऐसे है वो सब मुझे मिल जाने चाहिए और उस पर वो 10% interest भी लेने वाला है इस scene से Masimo किस तरह का strong character है यह हमें पता चलता है इसके parallel scene में लॉरा एक marketing meeting में है लॉरा की company में एक बड़ा सा loss हुआ है उसका core कर उसे कहता है कि यह तुमारी वज़े से हुआ है लॉरा easily victim हो जाए इस तरह का character नहीं है वो भी यहाँ fight करती है जो fact जिस तरह से थे वो उससी तरह से कहती है उसका job जाने वाला था पर उसे उस save कर लेती है इसके बाद हम देखते है कि लॉरा अपने घर आती है उसका एक boyfriend है आज वो उसके साथ intimate होना चाती है पर उसका boyfriend कहता है कि कल हमारी fright है तुम ज़रा आज आराम कर लो इनकी relationship कही दिनों से सही नहीं चल रही इस वज़े से एक trip लेना चाते है लॉरा फिर रात में अपने आप कोई ब्लीज कर लेती है नेक सिन में हम देखते है कि लॉरा और उसका boyfriend holiday के लिए आ चुके है लॉरा का boyfriend उसे डिनर के लिए ले कर जाता है यहां लॉरा के friends भी है उसके लिए एक बड़ा सा toast करता है यह सब बात ही कर रहे है तभी हम देखते है कि उनके लिए शैंपियन की बोटल आती है इन्होंने यह order नहीं की पर किसी ने उन्हें गिफ्ट की है लॉरा थोड़ी दर में वास्रूम जाती है यहां वो मसीमो से टकराती है इससे हम बोल सकते है मसीमो ने ही वो बोटल उसे भीजी थी नेक सेन में हम देखते है कि नेक सुबह लॉरा अपनी फ्रेंड ओलगा के साथ हैंग आउट करती है लॉरा का बोइफ्रेंड उसे बाहर ले कर जाने वाला था पर वो अकिला ही चला गया उसकी फ्रेंड उसे कहती है यो ऐसे कैसे कर सकता है लॉरा कहती है कि उसके life में कुछ priorities है पर उस priorities की list में कभी भी में first number पर नहीं आती है लॉरा का boyfriend उसके पास आता है लॉरा उसे confront करती है वो कहता है कि तुम्हारी heart condition है शिवाजे से जादा तुम activity नहीं कर सकती है लॉरा को सचमुच एक heart condition है लॉरा कहती है हर बार तुम हर conversation को सिर्व मेरे heart condition पर ही नहीं blame कर सकते है उस पर गुसा होकर वहाँ से वचली जाती है रात में वो अकेले shopping कर रही थी तब ही कुछ लोगों ने उसे किड़ना अप कर लिया directly next रात ही उठती है वो समझ नहीं पाती कि वो कहा है आसपास देखती है सब घर ढुणती है जब वो living room में आती है तब उसका बड़ा सा portrait वहाँ लगाय हुआ है यहाँ अगर मसीमो उसके पास आ जाता है लॉरा डर जाती है तुम हो कोन यहाँ मजे क्यों रख रहे हो मसीमो कहता है कि मैं तुम्हें सब कुछ बताता हूँ पर एक चीज़ तुम ध्यान रखना कभी भी मैं जूट नहीं बोलता अब मसीमो explain करना start करता है मसीमो कहता है कुछ मन पहले मैं तुम्हें बीच पर देखा था तुम्हें देखते ही मुझे प्यार हो गया था उसके बाद मुझे कोली लग गए और मैं होस्पिडल में था मैं तुम्हें ढूनना चाता था पर तुम्हारे बारे में मुझे कुछ भी पता नहीं था उस इंसिडेंट को 2-3 साल घुजर चुके है इतने सालों तक तुम्हें अही में ढून रहा था मसीमो अपनी बिजनेस के लिए घुमता रहता है तो इसलिए लौरा को उसने देख लिया था और उसने उसे किर्णाप कर लिया लौरा कहती है कि मैं कोई चीज नहीं हो ऐसे तुम मुझे पा नहीं सकते मसीमो कहता है कि हाँ मुझे पता है इसलिए मैं तुम्हें एक साल देना चाहता हो एक साल में तुम अगर मेरे पैर में नहीं पड़ी तो मैं तुम्हें जाने दूंगा लॉरा कहती है मेरा बॉयफरेंड है मेरी लाइफ है ऐसे कैसे मैं छोड़ सकती हूँ लॉरा के बॉयफरेंड का चक्कर चल रहा था उसकी सब फोटो मसीमो लॉरा को दिखाता है उसका हार्ट ब्रेक हो जाता है पर फिर भी वह एक करने के लिए राजी नहीं है वो रेजिस्ट करती है और मसीमो की गन अपने हाथ में ले लेती है मसीमो उसे कंट्रोल कर लेता है मसीमो कहता है हमेचा मुझे जो भी चीज़ चाहिए थी वो मैंने पा ली है मुझे कभी भी गुसा मत दिलाना वरना बहुत बुरा होगा यह लौरा से बात कर रहा था तभी मसीमो के आदमी वहा आ जाते है एक इशु है जो उन्हें सौट आट करना है मसीमो फिर अपने बेस्वेंट में आयो हूँ में दिखता है मुवी के फास में हमने कुछ लोग देखे थे जो लड़कियों की ट्रैफिकिंग करना चाते थे मसीमो के फादर ने उन्हें मना किया था पर फिर भी ये कर रहे थे जिसने किया था उस आदमी को यहाँ पकड़ कर रखा है मसीमो कहते है मेरी बिजनेस से तुम कुछ चुरा लेते तो भी शायद मैं तुम्हें माफ कर देता पर तुमने जो किया है बहुत ही गलत किया है लॉरा इस जगा से भागनी की कोशिश करती है वो बाहर आती है तभी मसीमो इस आदमी को मार रहा होता है यह मर्डर देखकर उसे चक कर आ जाती है नेक सुबा जब लॉरा उठती है तब उसके पास मसीमो बेटा हुआ है उसे यह ता है जो तुमने देखा तुमें नहीं देखना चाहिए था मैं तुमें अशोर करता हूँ जिसको भी मैंने मारा है वो यह डिजर्व करता था लॉरा जल्दी से इस सिचुएशन से नहीं निकल पाएगी यह उसने एक्सेवट कर लिया है वो मसीमो को कहती है कि मुझे मेरा लैप्टॉप और मोबाल चाहिए मसीमो कहता है कि मुझे अच्छा आइड़ा नहीं लगता जब सही टाइम आएगा तो सब कुछ तुमें मिल जाएगा मसीमो कहता है तुमारा सब सामन में यहां लाच चुका हूँ मेरा आदमी डॉमनी को हमेशा तुमारे साथ रहेगा जो भी चीज़े तुमें चाहिए होगी वो सब लाग कर देगा लॉरा जब लंज के लिए आती है तब उसके लिए बहुत सारी चीज़े बनवाई हुई है थोड़ी दर में मसीमो उसके पास आता है और कहता है कि आज मुझे ज़रा काम है तो तुम मेरे साथ चलोगी लॉरा कहती है तुम्हारे साथ में कही भी नहीं आने वाली मसीमो बोलता है कि मैंने पूछा नहीं था एक ओर्टर था और उसे जबर्दस्ती लेकर जाता है मसीमो का काम हो जाने के बाद लॉरा उसे बहुत सारी शॉपिंग करवाती है शॉपिंग करते होत एक शॉप से और पुलिस के पास आती है जब मसीमो बहाँ पहुचता है तो पुलिस भी उसे इग्नोर कर देते है मसिमों से कहता है कि तुम्हारी मर्जी के खिलाफ मैं तुम्हें टज भी नहीं करूँगा अगले नेक साल तक तुम्हें मेरे साथ ही रहना है तो जल से जल तुम इस सिचुएशन को एक्सेप्ट कर लो यह मेरे लिए और तुम्हारे लिए भी इजी होगा तुम्हें जो लगता है कि मैं एक मॉंस्टर हो इस तरह से मैं नहीं हो लॉरा फिर कहती है कि मुझे जल से जल मेरा लैपटॉप और मोबाइल चाहिए उसे एक डीश पसन है तो बनवाने के लिए कहती है लॉरा अब थोड़ा सा कमफरेबल होकर रात में डिनर के लिए आती है वो मसिमो से पूछती है कि अगर मैं एक साल तक यही रहने वाली हो तो तुम करते क्या हो तुम कौन हो यह तुम मुझे पता होना चाहिए मसिमो कहता है कि जितना तुम्हें कम पता हो यही सही होगा पर फिर भी उससे कहता है कि मेरे बहुत सारे रेस्टोरेंट्स अलग-अलग बिजनेसे से तुम मुझे as a businessman कही भी introduce करा सकती हो बसीमो फिर लॉरा के पास आता है किता है कि जंडल बनने में मुझे तुम ज़रा हेल्प करना लॉरा रात में अपने बेडरूमें आती है तब उसका लैप्टॉप और फोन उसे मिल चुका है वो अपने मदर को और फ्रेंड्स को कॉल कर देती है उसके बॉर्फरेंड के रूम में मसीमो ने अल्रीडी एक लेटर रखवाया था जिसमें लिखा था कि लॉरा उसे हमेशा के लिए छोड़ कर जा रही है इसलिए उसका बॉर्फरेंड उसे नहीं डून रहा था लॉरा सबको इन्फरम करती है कि एक नई कंट्री में उसे जॉब मिल चुका है और सबको वो जल्दी से जल्द मिलने के लिए आएगी लॉरा जब सोती है तो मसीमो उसके पास आकर सो जाता है सुबा होने बाद लॉरा है नोटीस करती है अब मसीमो की चिडाने के लिए उसके सामने ही नहाती है मसीमो ने उसे कहा है कि जब तक वो उसे अलाउड नहीं करेगे तब तक वो उसे टस्ट नहीं करेगा तो उसे पूरी तरह से वो चिडाने वाली है मसीमो चिड कर उसे कहता है कि हमेशा मुझे जो चीश है यह थी मुझे मिल चुकी है तुम मुझे ज़ादा चिड़ा हो मत वरना तुम्हारा हाल बहुत भुरा होगा आज मसीमो ज़रा बाहर जाने वाला है तो लॉरा कभी अपनी फ्लाइट में लेकर जाता है लॉरा रजिस्ट कर रहे थी तो उसे उसने पूरी तरह से बान दिया है यहाँ इस फ्लाइट में उसे री जाने की कोशिश करता है तो फेर से हो सकता है जब तक तुम मुझे हा नहीं करोगी तब तक मैं तुम्हें टच नहीं करने वाला मसीमो को इंबेरस करना यहीं लॉरा का मीशन बन चुका है मसीमो जब अपने प्रदर से बात कर रहा होता है तब लॉरा वहा आती है बहुत ही अनपरोप्रेट तरीके से आईस्क्रीम खाती है सब लोगों के सामने फॉंटन में जाकर नहाती है मसीमो बहुत चिट जाता है रात में एक रूम में वह उसे लेकर जाता है यहाँ पर बेट से जबरदस्ती उसे बान देता है लॉरा को कहता है कि तुम्हें पता होना चाहिए कि क्या तुम मिस कर रही हो एक लड़की को वह अंदर बुलाता है उसके साथ इंटिमेट हो जाता है यह उसकी लॉरा को जेलस फिल कराने की एक कोशिश है थोड़ी देर में अब इने कलब में जाना है लॉरा फिर से मसीमो का इंबरस करने के लिए एक छोड़ी सी ड्रेस पहनती है मसीमो है देखकर फिर से चेटता है जब वो कलब में जाते है तो Masimo के सामने एक दूसरे आदमी के साथ वो फ्लर्ट करती है थोड़ी देर में ये आदमी उसके साथ जबरदस्ति करने लग जाता है Masimo गुस्सा आता है इस आदमी को बहुत मारता है उसके हाथ पर एक गोली भी चला देता है मसीमो के फादर का एक फ्रेंड है जो इनके लिए काम करता है उसके फादर फिगर ही वो है मसीमो को कहते है कि जिस आदमी को तुमने मारा वो हमारे राइवल ग्याइंग का एक मेंबर है तुमने जो किया है इसी वज़े से अब वार स्टार्ट हो चुकी है लॉरा यह सब सुन रही थी उसे लगा कि मसीमो ने उस आदमी को मार डाला मसीमो उसे समझाता है पर कहता है यह सब तुम्हारी इकलती है इन दोनों में फाइट हो जाती है लॉरा गुस्से में इस याड से जम मार देती है मसीमो उसे बचा लेता है लॉरा को जब भोश आता है तो मसीमो कहता है कि मैं फिर से नहीं होने दूँगा एक बार मैंने तुम्हें खो दिया था फिर से में तुम्हें नहीं खो सकता लॉरा को रियलाइज होता है कि मसीमो साचुच में उससे बहुत पैर करता है लॉरा भी अब मान जाती हैं और यह दोनों इंटिमेट हो जाते हैं बहुत सारे दिन वो यही याठ पर बिताते हैं एक दिन मसीमो लॉरा को कहता है, कि हमें party में जाना है या एक गाला party है, इसका मदलब है सब लोग mask पेहरा पहन कर dance करने वाले हैं लौरा को makeover देने के लिए special आदमी बुलाए जाते हैं लौरा बहुत खुश होती है रात में ये तोनों गाला में आते हैं बहुत ही beautiful dance करते हैं इन दोनों के पास एक लड़की आती है ये मसीमो की ex-girlfriend है ये मसीमो से कहती है कि लास में तुमने उसे पाही लिया है ये लौरा को मार डालेगी ये क्या कर वहाँ से चली जाती है लौरा पुशती है कि ये कौन थी मसीमो कहता है कि वो मेरी ex-girlfriend थी लौरा पुशती है कि तुमने break up कब किया मसीमो कहता है कि जिस दिन मैंने तुमें देखा और दुनों घर आ जाते है एक दुसरे के साथ intimate होते है मसीमो लौरा से कहता है कि बहुत दीन हो चुके है तुमने friends अपनी family से नहीं मिली तो उसके लिए वो ticket विगरा book कर कर देता है वहाँ से जाते जाते उसे I love you कहता है लौरा अब अपनी country में आ चुकी है अपनी friend ओलगा से मिलने के लिए जाती है ओलगा से सब कुछ वो जूट कहती है उसे अच्छी जॉब मिल चुकी है और अच्छा boyfriend भी है यह सब उसे कहती है सब चीजे शुगर कोट कर कर उसे बताती है पर उसकी friend भी smart है लौरा कहती है कि यह सब बादे तुम्हारे पास ही रखो सचुच में क्या हुआ यह तुम मुझे बताओ इसकी next scene में लौरा हमें डारेक्ली रोती हुए दिखती है वो अपनी friend को सब कुछ सच सच बता देती है उसकी friend को भी उसके लिए बहुत बुरा लगता है लौरा को cheer up करने के लिए वोलका उसे बाहर लेकर जाती है यह massage करवाते है new haircut करते है यह दिन बहुत अच्छा सा उपिता थे रात में जब यह party करने के लिए कलब में आते है तब लौरा का ex-boyfriend भी वहा है लौरा को समझाने की कोशिश करता है वो कहता है कि तुमसे बहुत बयार करता हो वो कहता है तुमने जो सब फोटो देखी वो सब गलत है मैं नशे में था इसी वज़े से यह सब हो गया लौरा का पीछा करते-करते वो उसके अपार्मेंट तक आ जाता है लौरा उसे जाने के लिए कहती है पर वो जाने रहा था यहाँ इस अपार्मेंट में मसिमो अल्डेडी आ चुका था लौरा का boyfriend यह देखकर वहाँ से चला जाता है इसके बाद यह दोनों फिर से इंटिमेट हो जाते है लौरा आप मसिमो से कहती है कि आप मुझे एक साल नहीं चाहिए वो भी उससे पैयर करती है सुबह होती है तो लौरा नोटिस करती है कि उसके फिंगर में अल्रेडी रिंग है वो पहले सप्राइस्ट होती है पर मसिमो उसे शादी करने के लिए उससे पूछता है लौरा भी उसे हा कहते थी है लौरा की एक फ्रेंड की शादी है वहाँ पर वो मसिमो की भी लेकर आती है लौरा के मदर और फादर यहाँ प्रेजेंट है लॉरा एक्चुल में पोलिश है और मसिमो इटेलियन लॉरा के मदर फादर को मसिमो की लैंगवेज नहीं पता और मसिमो को उनकी लॉरा मसिमो को अपने मदर फादर से इंट्रोडूस करवाती है फादर पुछते है कि यह करता क्या है मसीमो कहता है कि मैं गैंक्स्टर हूँ पर लॉरा के मदर फादर को यह समोज बनी आता लॉरा अब सबसे मिल चुकी है तो फिर से वो इतली आ चाते हैं इन दोनों ने डिसाइड किया है कि इनकी शादी इसी कंट्री में होगी लॉरा नहीं चाती कि किसी को भी पता चले कि मसीमो एक्च्वल में करता क्या है इस वज़े से अपनी वीडिंग पर किसी को भी नहीं बुलाने वाली सिर्फ उसके फ्रेंड को बता है तो उसे इन्वाइट वो करने वाली है यह सब वो मसीमो को कहती है और Masimo भी इसके लिए एग्री करता है जब Masimo और Laura बात करे थे तब Masimo का advisor भी वहा है Laura कहती है कि मुझे लगता है कि तुम मुझे पसंद नहीं करते ये advisor कहता है कि हाँ हम italians है Masimo की शादी तुमसे हो कि कोई भी नहीं चाथा ये कुछ person नहीं है पर इससे हमारे बिजनेस पर कुछ फरक पढ़ सकता है नेक्से में हम देखते है कि लॉरा की फ्रेंड ओलगा यहाँ आ चुकी है लॉरा अपनी फ्रेंड से कहती है कि वो प्रेग्नन्ट है उसकी फ्रेंड उससे बहुत इचिट जाती है उसे कहती है कि तो अमने life के साथ कर क्या रही हो तुम्हें realize नहीं हो रहा पर तुम्हें एक golden cage में हो तुम्हें अब ये सब सही लग सकता है पर आगे चल कर future में तुम्हें बहुत problem आ सकते है लॉरा इन सब चीजों के बारे में नहीं सोचना चाते उसकी friend भी उसे समझ लेती है वो मजाग में कहती है कि at least तुम्हारे बच्चे तो खुबसरत आएंगे वो smart नहीं होंगे पर खुबसरत होंगे यह दोनों इस पर बहुत हस्ती है लोरा और ओल्गा फिर वेडिंग शॉपिंग करते हैं शॉपिंग करते हैं नेकसिन में हम देखते हैं मसीमो के advisor को call आता है वो बहुत ही tension में है वो जल्दी भाग कर मसीमो के पास जाता है लोरा की जान को खत्रा है यह उसे कहता है लोरा और ओल्गा दोनों गाड़ी में थी लोरा ओल्गा से कह रही थी कि वो प्रेगनेंट है कि वो मसीमो को कहने वाली है इन दोनों के गाड़ी हमें टनल में जाती हुई दिखती है मसीमो को अभी अभी पता चला है कि लोरा डेंजर में है उसे वो call करने के कोशिश करता है पर और call लग नहीं पाता वो ही नीचे गिर कर वो रोने लग जाता है लोरा टनल में गई थी पर टनल के बाहर हम पुलिस की गाड़ी देखते है यानि कि लोरा को कुछ हो चुका है यहीं मूवी एंड कर देते है एक्चुल में एक बुक सीरीज है जिसमें तीन बुक्स है नेक्स्ट पार्ट की शुटिंग स्टार्ट हो गई थी पर कोविड-19 की वाज़े से अब वो ज़रा रुख चुकी है लोरा को वैसे कुछ भी हुआ नहीं है वो इस बुक्स की पूरी स्टोरी में है मुवी का जब नेक्स पार्ट आएगा तो मैं उसे एक्स्ट्रेन करूँगा पर अगर आपको पूरी तीनों बुक्स की स्टोरी एक समरी चाहिए तो आप कमेंट में लिख सकते हो मैं एक शॉर्ट वीडियो उस पर बना कर डाल सकता हूं आज का वीडियो हम यही कदम करते है अगर आपको वीडियो अचा लगा तो फ्लीज इस वीडियो को लाइक करतीजेगा बहुत सारी मुवीज लेकर आता रहता हो तो फ्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करतीजे और बेल नोट विशन आइकोन दबाने में मत भूलिये फिर से मिलेंगे और एक निमुग के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये